आज मैं आप सभी के साथ कटहल के कोफ्ते बनाने की बहुत ही अमेजिंग रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इस तरीके से आप कटहल के कोफ्ते बनाएँगे तो आपका कोफ्ता एकदम सॉफ्ट, नरम, मुलायम बनकर तैयार होगा। साथ ही जो इसकी ग्रेवी है उसे मैंने एक अलग ट्विस्ट के साथ बनाकर तैयार किया है जो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग बनी थी। तो आप भी एक बार इस तरीके से कटहल के कोफ्ते की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे उम्मीद है आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। चलिए इस सुपर टेस्टी कटहल के कोफ्ते की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। कटहल का कोफ्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 300 ग्राम कटहल लिया है और साथ ही यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। तो कटहल को मैंने अच्छी तरीके से छील लिया है और उसे मैंने इस तरीके से बड़े साइज़ में कट कर लिए हैं। बहुत छोटे साइज़ में नहीं करना है, नहीं तो जब हम इसे बॉईल करेंगे ना तो वो तुरंत से ही सॉफ्ट हो जाएगा। तो थोड़े बड़े बड़े साइज़ में आप कटहल को पहले काट लें, उसके बाद इसे ना हम डायरेक्ट प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने आलू और कटहल दोनों को ही डाल दिया है। साथ ही इसमें हम ऐड कर देंगे नमक। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच नमक डाल दिया है और साथ ही इसमें हम एक कप के करीब पानी डाल देंगे। पानी का यूज़ हमें बहुत ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि कटहल को बॉईल करने में बहुत ज़्यादा पानी यूज़ नहीं होता है। तो आप थोड़ा सा पानी डाल दें और इसे हाई फ्लेम पर दो सीटी और लो फ्लेम पर एक सीटी आने तक कुक कर लें। यहाँ पे देखिए कटहल जो हमारे अच्छी तरीके से कुक हो गया है, ना ही तो बहुत ज़्यादा कुक हुआ है, ओवर कुक भी नहीं हुआ है और ना ही तो कच्चा है, एकदम परफेक्ट कुक हो गया है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में निकालने वक्त ना आप इस बात का ध्यान रखिए कि इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। पानी को अच्छी तरीके से छान कर तभी आप इसे प्लेट में निकालें। और अब हम इसे हल्का सा मैश कर लेंगे। तो यहाँ पे आप फोक की हेल्प से इसे कर सकते हैं, चाहे तो आप हाथ से भी कर सकते हैं या आलू मैसर की हेल्प से भी आप इसे अच्छी तरीके से मैश कर लें। और अगेन हमें इसे बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है, एकदम से आप चोखा ना बना दें इसका, हल्का हल्का हम इसे अच्छे तरीके से मैश कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पे मैंने आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड किया है। साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक कट करके, साथ ही तीन चार हरी मिर्च को भी मैंने बारीक कट करके डाला है। साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच कुटा हुआ अदरक और लहसुन का पेस्ट, स्वाद अनुसार नमक डाल दें और लास्ट में इसमें हम बारीक कटा हुआ फ्रेश धनिया डाल देंगे। तो धनिया डालकर इन सबको हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे आप देखिए जो मिक्सचर है हमारा वो एकदम ड्राई है, इसमें आपको बिल्कुल भी पानी नहीं दिख रहा होगा, एकदम ड्राई है मिक्सचर हमारा। बट इसमें हम बाइंडिंग के लिए बेसन ऐड करेंगे। तो आप इसमें जितना कम बेसन यूज़ करें ना कोफ्ता आपके उतने ही अच्छे बनेंगे। तो मिक्सचर यहाँ पे हमारा ड्राई है तो मैं इसमें बहुत ज़्यादा बेसन का यूज़ नहीं करूँगी। यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच के करीब बेसन ऐड कर दिया है। आप इसमें एक बार सारा बेसन ना डालें, ज़रूरत के हिसाब से हम इसमें बेसन ऐड करेंगे। जैसा जैसा हमें ज़रूरत लगेगा उसके अनुसार आप डालते जाएँ। बहुत लोगों को कोफ्ता बनाने टाइम ये दिक्कत आती है कि उनका जो मिक्सचर होता है वो बहुत ज़्यादा लिक्विडी फॉर्म में हो जाता है, बहुत गीला हो जाता है, जिस वजह से कोफ्ते बन नहीं पाते हैं। तो इस चीज़ से बचने के लिए आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखिए कि जब आप कटहल को मैश कर रहे हैं उस टाइम कटहल में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए और कटहल के साथ आप एक दो आलू ज़रूर मिक्स करें, इससे कटहल के कोफ्ते काफ़ी अच्छे बनते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा मिक्सचर जो है वो बनकर रेडी हो गया है। तब हम क्या करेंगे, हाथों को अच्छी तरीके से क्लीन कर लेंगे और थोड़ा सा तेल लगाकर ना इस तरीके से हम कोफ्ता बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पे जो कोफ्ते के साइज़ है उसे आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, इसे बड़ा या छोटा कर सकते हैं। मैंने मीडियम साइज़ में जो है कोफ्ते के बॉल्स बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो बस सेम प्रोसेस से हम सारे कोफ्ता बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने सारे कोफ्ते को जो है बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। तो मैं सारे कोफ्ता को एक ही बैच में फ्राई कर लूँगी। अगर आपका कढ़ाई छोटा है तो आप इसे दो बैच में फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़े चौड़े जो सतह वाली कढ़ाई होती है ना उसका यूज़ किया है। और कोफ्ते को फ्राई करने के लिए मैं यहाँ पे सरसों तेल का यूज़ कर रही हूँ। और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें एक एक करके सारे कोफ्ते डाल देंगे। यहाँ पे तेल जो है वो मीडियम गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ठंडा या बहुत ज़्यादा गर्म होने पर आप कोफ्ता इसमें ना डालें। और इसे डालकर ना तुरंत से हम इसे छेड़छाड़ नहीं करेंगे। हल्का सा आप इसे कढ़ाई को पकड़ के इस तरीके से हिला सकते हैं। और अगर आपको ये सेफ नहीं लगता है तो आप इसे तीन से चार मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें लो टू मीडियम फ्लेम पर। और उसके बाद आप इसे एक स्पून या किसी भी स्पैचुला की हेल्प से हल्का सा इसे पलट लें। तो यहाँ पे मैं स्पून की हेल्प से अच्छी तरीके से सारे कोफ्ता को एक बार पलट दूंगी। और यहाँ पे देखिए मेरे सारे ही कोफ्ते एक ही बैच में आ गए हैं, कितनी आसानी से सारे कोफ्ते पक रहे हैं। तो बस इसे हम अच्छी तरीके से लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे एक बढ़िया सा कलर आने तक। ये देखिए कोफ्ते में अच्छे से कलर आ गई है। इसे पकाने में लगभग मुझे 10 से 12 मिनट का समय लग गया है और यहाँ पे कोफ्ते जो हमारे बहुत ही अच्छी तरीके से पक गई है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और ये जो कोफ्ता है ना, आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, ड्राई खाने में भी बहुत मज़ा आता है, बहुत अमेजिंग लगती है। तो यहाँ पे देखिए सारे कोफ्ता बनकर तैयार हो गए हैं। अब उसी तेल में ना हम एक बड़े साइज़ के प्याज को रफली कट करके डाल देंगे। इसे हमें डीप फ्राई करना है, इसलिए मैं इसी तेल में इसे डाल रही हूँ। और डालकर ना इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे। तीन चार मिनट में आप देखेंगे कि प्याज जो है अच्छी तरीके से फ्राई हो गया है। प्याज को बहुत ज़्यादा डीप कलर आने तक वेट नहीं करना है, बस थोड़ा सा कलर आ जाएगा ना तब हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और जितना भी एक्स्ट्रा तेल है इसे हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे एक्स्ट्रा तेल को निकाल दिया है और तीन से चार चम्मच जो तेल है वो हम रहने देंगे। और उसके बाद इसमें हम कुछ सूखे मसाले ऐड कर देंगे, जिसमें मैंने एक तेज़पत्ता, एक सूखी लाल मिर्च, आधी छोटी चम्मच जीरा और कुछ खड़े मसाले डाले हैं। खड़े मसाले आप अपने पसंद के डाल सकते हैं। उसके बाद इसमें हम एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक कट करके डाल देंगे। यहाँ पे प्याज का यूज़ हमें बहुत ज़्यादा नहीं करना है, जस्ट टेक्सचर के लिए मैं यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज ऐड कर रही हूँ। और तीन से चार मिनट के लिए प्याज को हम हल्का सा भून लेंगे। उसके बाद इसमें हम दो बड़ा चम्मच कुटी हुई अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। इसमें कुटी हुई अदरक और लहसुन का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है, तो आप इसमें अदरक लहसुन को कूट कर ही डालें या आप चाहते हैं इसमें ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। और इसे दो तीन मिनट के लिए ना हम भून लेंगे। तो जब तक ये भुन रही है हम एक मसाला पेस्ट बनाकर तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर और साथ ही इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक छोटा चम्मच मीट मसाला। ये मीट मसाला डालना पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप चाहते हैं यहाँ पे चिकन मसाला भी डाल सकते हैं या इसके बिना भी आप बना सकते हैं। और मसाला में थोड़ा सा पानी डालकर ना मैंने एक अच्छा सा पेस्ट बना लिया है। यहाँ पे प्याज, अदरक, लहसुन सभी चीज़ें अच्छी तरीके से भुन गई है। तब हम इसमें ये मसाला पेस्ट बना लेंगे जो अभी हमने बनाया था।
और साथ ही यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दिया है और इसे डालकर ना हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और ढककर तीन से चार मिनट के लिए हम इसे पहले भुनने देंगे। तो जब तक ये मसाले भून रहे हैं, हम एक और पेस्ट बनाएँगे, जिसके लिए मैं यहाँ पे ये प्याज यूज़ कर रही हूँ, जिसे हमने डीप फ्राई किया था। तो ये देखिए प्याज जो है बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं है, एकदम से जो बिरयानी में हम यूज़ करते हैं ना वैसा फ्राई नहीं किया है। तो इसका हमें पेस्ट बनाना है, जिसके लिए मैंने इसे मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लिया है और साथ ही इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दो मीडियम साइज़ के रफली कट किए हुए टमाटर। तो यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने रफली कट करके डाल दिया है और इसका ना एकदम फाइन सा पेस्ट बना लेंगे। इसमें आपको ज़रूरत लगे तो थोड़ा थोड़ा पानी भी ऐड करें और पानी डालकर ना एकदम स्मूथ सा इसका पेस्ट बना लें। यहाँ पे जो मसाले हैं वो भी अच्छे तरीके से भुन रहे हैं। ये देखिए चार से पाँच मिनट हो गए हैं, ढक्कन हटाया मैंने। इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और मसाले की ना क्या ही खुशबू आ रही थी, मैं आपको क्या बताऊँ। मसाले को जब आप पानी में घोल कर डालते हैं ना तो उसका जो टेस्ट है और खुशबू है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे मसाले को भूनते हुए लगभग मुझे छः से सात मिनट हो गए हैं। उसके बाद इसमें हम ये पेस्ट डाल देंगे। तो जो हमने प्याज और टमाटर का पेस्ट बनाया ना, वो इस स्टेज पर इसमें हम ऐड कर देंगे और डालकर इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और ढककर ना हम इसे अच्छी तरीके से भुनने देंगे। तो चार से पाँच मिनट के लिए आप ढककर इसे अच्छी तरीके से भून लें। यहाँ पे जो कोफ्ते हैं वो भी अच्छे तरीके से फ्राई हो गए। मैं आपको एक तोड़ कर भी दिखाती हूँ। देखिए कितना परफेक्ट फ्राई हुआ है और एकदम सॉफ्ट है ये, इतना ज़्यादा सॉफ्ट है ना, मुँह में जाते ही ये घुल जाएगी, इतना ज़्यादा सॉफ्ट है। यहाँ पे चार पाँच मिनट भी हो गए हैं। जो मसाले हैं उसे हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से भुन रही है। तो इस मसाले को अच्छी तरीके से भूनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो पहले आप इसे तसल्ली से अच्छी तरीके से भून लें। तो यहाँ पे मैंने इसे मिक्स करके ढककर फिर से मैं इसे चार से पाँच मिनट के लिए भून रही हूँ। मसाले को आप जितनी अच्छी तरीके से भूनेंगे ना, जो ग्रेवी का टेस्ट है वो उतना ही ज़्यादा अच्छा आएगा। तो यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ तीन से चार हरी मिर्च, जिसे मैंने लंबाई में कट कर लिया है। इस हरी मिर्च को आप चाहे तो पहले भी ऐड कर सकते थे, मुझे लास्ट में ऐड करना काफ़ी पसंद है, तो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और बस दो तीन मिनट के लिए मसाले को हम और भून लेंगे। और यहाँ पे मसाले अच्छी तरीके से भुन गए हैं, तब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ गर्म पानी। तो यहाँ पे आपको गर्म पानी का ही यूज़ करना है, ठंडा पानी ना डालें, नहीं तो ग्रेवी का टेस्ट खराब हो जाएगा। और ढककर ना इसमें हम एक बॉयल आने तक का वेट करेंगे। जैसे ही ग्रेवी में एक उबाल आ जाएगी, इसमें हम ऐड कर देंगे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर। तो यहाँ पे मैंने आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डाल दिया है। साथ ही इसमें हम ऐड कर देंगे नमक। तो नमक जो है कोफ्ता में ऑलरेडी है, तो यहाँ पे मैं ग्रेवी के अकॉर्डिंग नमक डाल दूंगी, क्योंकि हमने इसमें ग्रेवी में अभी तक नमक नहीं डाला है। तो यहाँ पे मैंने स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। और ढक कर ना हम ग्रेवी को पहले दो तीन मिनट के लिए पका लेंगे। तो इसमें कोफ्ता डालने के पहले ही आप ग्रेवी को दो तीन मिनट के लिए अच्छे तरीके से पका लें, क्योंकि जब हम इसमें कोफ्ता ऐड कर देंगे ना तो हम इसे बहुत ज़्यादा कुक नहीं करेंगे, नहीं तो कोफ्ता जो है बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी और टूटने लगेगी। तो जैसे ग्रेवी अच्छी तरीके से पक जाएगी, हम इसमें एक एक करके सारे कोफ्ता डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। बहुत ही हल्के हाथों से इसे आप मिक्स कर लें और ढक कर ना हम एक से दो मिनट के लिए पकाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है।
एक से दो मिनट के लिए आप मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे आप पका लें। और बस यहाँ पे देखिए हमारे जो कोफ्ता है वो बनकर अच्छी तरीके से रेडी हो गए हैं और ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी है वो भी एकदम परफेक्ट है। लास्ट में इसमें हम बारीक कटा हुआ धनिया डाल देंगे और ये हमारी बहुत ही टेस्टी कटहल के कोफ्ते बनकर तैयार हो गए हैं। यहाँ पे आपको अगर ग्रेवी की कंसिस्टेंसी कम ज़्यादा लग रही है तो आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। वैसे मैं सजेस्ट करूँगी कि आप यहाँ पे कंसिस्टेंसी थोड़ी पतली रखें, क्योंकि जैसे ये ठंडा हो जाएगा ना थोड़ा और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे ढक्कन लगाकर मैंने तीन से चार मिनट के लिए कोफ्ता को रेस्ट दे दिया था और यहाँ पे देखिए कोफ्ते अच्छी तरीके से सेट हो गए हैं और ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी है वो भी पहले से थोड़ी गाढ़ी हो गई है। तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। ये देखिए कितना परफेक्ट कोफ्ता लग रहा है और ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी या टेक्सचर है वो भी आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट लग रहा है। नॉर्मली जो हम कोफ्ता बनाते हैं उसकी जो करी होती है वो काफ़ी स्मूथ होती है, क्योंकि उसमें हम हर चीज़ों को पीस कर डालते हैं। इसकी जो ग्रेवी है वो आपको बहुत अलग लगेगी। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं गारंटी देती हूँ कि अगर आपने इस तरीके से कटहल के कोफ्ते को ट्राई कर लिया तो आप सारे पुराने तरीके भूल जाएंगे। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग रेसिपी है। आप भी एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आप लोगों को आज की मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। और यदि रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ले। फिर मिलती हूँ नई वीडियो में एक ऐसे ही नई मज़ेदार और आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.